देखिए G20 का समय है, अलग-अलग देशों से यहाँ लीडर्स आ रहे हैं, और आज सुबह एक बहुत गंभीर मामला उठाया गया है, दो financial newspapers में, दुनिया के जो मशूर financial newspapers हैं, यह guardian newspaper है, इसमें साफ लिखका है, जो मोदी-linked अदानी family, secretly invested in own shares, documents suggest, मतलब एक परिवार जो मोदी जी के बहुत करीब है, उसने अपने share में अपना पैसा invest किया, पैसा invest किया, share price को inflate करने के लिए, दूसरा यहां, financial times अगबार है, इसमें लिखा है, hidden investors and a secret paper trail, और यह guardian की अंदर का page है, wealthy Indian family with links to Modi, invested in own shares, मतलब, one billion dollars, हिंदुस्तान से, अदानी जी की company के network के थुरू, अलग-अलग देशों में गया, और फिर वापस आया, और उस पैसे से अदानी जी ने जो उनकी share price रही, उसको बढ़ाया, inflate किया, और उस फाइदे से हिंदुस्तान का जो infrastructure है, जो अदानी जी airports खरीद रहे हैं, ports खरीद रहे हैं, अभी यहां धरावी में शायद उनको बड़ा project मिला है, तो यह सब जो हिंदुस्तान के जो assets हैं, जो पुंजी हैं, जो अदानी जी खरीद रहे हैं, वो इस पैसे से share price को inflate करके खरीद रहे हैं, तो यह सवाल इन्हों ने उठाया है, और उन्हों ने कहा है, कि उनके पास सबूत है, paper trail है, internal emails है, documents है, तो सबसे पहले सवाल उठता है, यह जो पैसा use किया जा रहा है, यह किसका है, यह अदानी जी का है, यह किसी और का है, और अगर किसी और का है, तो वो किसका है, यह सबसे पहला सवाल है, दूसरा सवाल है, कि इस काम को करने के लिए, mastermind विनोद अधानी जी है, जो उनके भाई है, गौतम अधानी जी के भाई है, मगर उनके साथ, उनके दो business partner और हैं, एक का नाम नासिर अरी, अली, शबान अली, और दूसरा, चैंग चूंग लिंग, चैंग चूंग लिंग, चाइना गा है, तो दूसरा सवाल ये उठता है, कि जब अधानी जी, हिंदुस्तान का infrastructure खरीदे जा रहे हैं, तो ये जो Chinese national है, ये इसमें कैसे involved है, इसका क्या role है, इसमें क्या किया, ये थाबित होना चाहिए, ये दूसरा सवाल, और ये जो foreign nationals हैं, ये हिंदुस्तान की share market को कैसे manipulate कर रहे हैं, ये सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है, national security का मामला है, अधानी जी, defense में काम करते हैं, infrastructure में काम करते हैं, airport sports में काम करते हैं, तो ये जो दो foreign nationals हैं, खास्तोर ये जो Chinese आदमी है, चैंग चूंग लिंग, इस तक क्या role है, ये दूसरा सवाल, और तीसरा सवाल, जो सेभी का investigation हुआ था, जिसने clean chit दी, जिस व्यक्ती ने investigation किया, और जिसने clean chit दी, आज वो अधानी जी का जो channel है, NDTV, उसका director है, तो मतलब ये एक network है, इसमें आपको institutional capture दिख रहा है, सेभी का chairman clean chit देता है, और उसके एकदम बाद, अधानी जी की company में director बन जाता है, international मामला है, stock market वो inflate किया जा रहा है, और उस inflate करने के बाद, उससे हिंदुस्तान के assets खरीदे जा रहे हैं, तो सवाल ये उठता है, इसके बारे में प्रधान मंत्री कुछ क्यों नहीं कर रहे हैं, शान्त क्यों हैं, यहाँ पे foreign newspaper ने साफ कहा है, wealthy Indian family with links to Modi, मतलब अगबार कह रहा है कि नरेंदर मोदी जी का, अधानी जी का रिष्टा है, सवाल उठता है क्या रिष्टा है, और यह जो agencies है, CBI है, ED है, यह अधानी जी पर research क्यों नहीं कर रहे हैं, यह अधानी जी को interrogate क्यों नहीं कर रहे हैं, यह सवाल उठता है, हिंदुस्तान का reputation line पे है, G20 हो रहा है, हम कहते हैं कि यहाँ पे level playing field है, हिंदुस्तान transparent है, यहाँ पे भरष्टाचार नहीं है, और उन सब के सामने, जब वो यहाँ आ रहे हैं, उनके सामने यह उधारन है, वन बिलियन डॉलर्स यहाँ से जा रहा है, stock price inflate की जा रही है, infrastructure और assets खरीदे जा रहे हैं, जिसने investigation किया, उसको अधानी जी ने मतलब, अपनी company में नौकरी दे दी, तो यह हिंदुस्तान की image को damage कर रहा है, और इसलिए प्रधान मंत्री को एकदम, action लेना चाहिए और कहना चाहिए कि हाँ, हम JPC लागू करेंगे, JPC इसको investigate करेगी, और full scale investigation होगा अधानी जी का,